नमस्कार आप सबका स्वागत है भारत और श्री लंका के बीट मोहाली में हुए सीरीश के दूसरे वनड़े में रोहित शर्मा ने जबरदस्त बेटिंग करते हुए डबल सेंचुरी लगाई वे एक सौतिरपन बॉल पर 208 रन बना कर नौट आउट रहे रोहित की इस धमाकेदार इनिंग के बाद टीम के हेड कोच रविवार शास्त्री ने उनका इंटर्विव लिया जिसे बी सी सी आई ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर शेयर किया है रोहित शर्मा ने एक सौतिरपन बॉल की अपनी इनिंग में 13 चोके और 12 शिक्स लगाए इंटर्विव के दोरान जब रविवार शास्त्री ने उनसे कहा आप तो काफी ताकतवर हो गए हैं क्यूंकि मुहाली का ये ग्राउंड भारत के सबसे बड़े ग्राउंड्स में से एक है और आप यहां इतनी आसानी से सिक्स लगा रहे थे जैसे टेनिस क्रिकेट हो इसके जवाब में रोहित ने हस्ते हुए टीन के ट्रेनर शंकर बासु की ठक ट्रेनिंग को इसका क्रेडिट दिया रोहित ने कहा थांक्स थांक्स टू ओवर ट्रेनर शंकर बासु वो हम सभी पर काफी मेहनत कर रहे हैं मेरी ताकत टाइमिंग है, मैं बॉल की लाइन में आकर सही टाइमिंग से मारता हूँ इंटर्व्यू के दोरान कोच ने रोहित से ये भी पूछा कि आप अपनी तीनों डबल सेंचुरी में से किसे बेस्ट मानते हैं तो जवाब में रोहित ने कहा, तीनों डबल सेंचुरी मेरे लिए बेहत खास है, क्यूंकि तीनों को मैंने मुश्किल मकों पर बनाया है, किसी एक को फेवरिट बताना मेरे लिए कठिन होगा रोहित ने पहली डबल सेंचुरी आस्ट्रेलिया के खिलाफ बनाई थी, उसे याद करते हुए उन्होंने कहा, साल 2013 में आस्ट्रेलिया के खिलाफ मैंने 209 रन बनाये थे और वो मैच सी रिच डिसाइडर था इसके बाद दूसरी डबल साल 2014 में श्रीलंका के खिलाफ लगाई थी, इसके बारे में रोहित ने कहा, श्रीलंका के खिलाफ उस मैच में मैंने 264 रन बनाये थे, तब मैं तीन महीने चोटिल रहने के बाद क्रिकेट में वापसी कर रहा था, उस वक्त मेरे दिमाग में चल है और आउफील तेज है, मेरे दिमाग में यही था कि मैं जितनी देर तक हो सके क्रीज पर रहूंगा, इंटर्व्यू के दौरान रोहित ने कहा, मैं जानता हूँ मैं दोनी और क्रिस गेल जैसे बैट समयन की तरहे पवरफल नहीं हूँ, मेरी ताकत मेरी टाइमिंग है और इसी बज़े से मैं उस पर ज्यादा भरोसा करता हूँ, मैं सिर्फ बॉल की लाइन में आकर सही टाइमिंग के साथ मानता हूँ, इस इंटर्व्यू के आकरी में कोच शास्त्री ने उन्हें बधाई देते हुए कहा, आपने बेहतरीन खेल दिखाया, आज आप बिलकुल रो हित पैसा वसूल शर्मा बन कर खेले